हेलो फ्रेंट्स, आज मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि अगर आपका मॉबाइल केमरा इरर बता रहा है तो हुझ आपके जाए केमरे को कैसे ट्रिक कर सकते हैं इसके बारे मैं आपको बताऊंगा जब आप अप सेल्फी लेते हैं या मोबाइल से अपने फोटो लेते हैं तो आपका कैमरा जो है तो इर बताता है जैसे मैं आपको दिखा देता हूं कि की इस तरह है तो यह देखे मैंने कैमरा ओपन किया और इसमें लिखा स्टाइल कांट कांटेक्ट टू कैमरा ट्राई रिस्टेंडिंग यूर डिवाइस हो कि तो इसको आप कैसे साल्व कर सकते हैं अगर आप और क्टेर आपको करते हैं तो आपका कैमरा नहीं होता है तो मैं आपको बताता हूं कि यह कैमरा आप और कर Republican करदेगा और बेल आएकन को प्रेस कर दो अड़ीडियो को लाइक कर दो के Чले वीडियो में आगे बाते तो तो हमको सबसे पहले सेटिंग ओपेंग करना पड़ेगा तो मैं सेटिंग ओपेंग कर लेता हूं किया तो रा नीचे की यो रिस्क्राल करेंगे और मैंनेज एप्स पर क्लिक कर देंगे ठोड़ा सर्च होगे इसके बाद यह इंटरफेस को लेगा और यहां से आप अपना कैमरा धून लेंगे यहां भी कैमरा का अपसन होगा उसको आप धून लेंगे जैसे मैं यहां से सर्च कर लेता हूं कैमरा कैमरा यह देखे कैमरा यहां पर क्लिक कर देंगे और यहां से क्लियर डेटा कर देंगे और यहां से क्लियर डेटा पर क्लिक कर देंगे और यहां से क्लियर आल डेटा पर क्लिक कर देंगे और यहां ओके पर क्लिक कर देंगे तो अपका फूरा डेटा क्लियर हो जाएगा ओके अब इसके बार थोड़ा इसको back करेंगे और यहां रिष्टेक्ट डेटा उस पर click करेंगे इसके आँगे यह interface को लेगा अगर यह आपके mobile में यह tick नहीं है तो आप tick कर देज़े decimal यह tick नहीं है ना मैंने यहाँ पर tick किया और ok कर दिया अगर आपके mobile में नहीं है तो आप tick कर देज़ेगा और हम यहाँ ibs permissions पर click कर देंगे मैंने click किया और यहाँ पर पूड़े जो आपके option है उनको tick कर देंगे, right कर देंगे अगर आपके option नहीं है तो पूड़े option राइट कर देज़ेगा आपके camera कोई प्राबलम है उस प्राबलम को ठीक करवाना पड़ेगा मेरा mobile camera भी खराफ हो गया था तो मैं इस camera को repairing करवाने के लिए service center में ले गया था तो वहाँ पर उन्होंने बताया कि आपके mobile में कोई problem नहीं है सिर्फ एक wire आपकी निकली हुई है इसलिए बता रहा है उन्होंने मेरे साब ने ही इस mobile को खोला और देखा कि wire लिकली है या नहीं तो मैंने देखा कि वह wire निकली हुई थी फिर उन्होंने उस wire को उस camera में set कर दिया तो camera फिर से open होने लगा ओके तो problem यही है आपके camera में तो आपको service center में जाना पड़ेगा और बनवाना पड़ेगा अगर service center में आप नहीं बनवाना चाहते हैं तो आप दुकान में बनवा सकते हैं दुकान में आपको सस्ता पड़ेगा आपको अच्छा लगा होगा अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा है तो चैनल को subscribe कीजेगा वीडियो को like कीजेगा दोस्तों पर share भी कीजेगा अब इस वीडियो से रिलेटेट आपके पास को इसका पूछेगा मैं इसी तरह की वीडियो आपके लिए लाता रहूँगा तब तक के लिए बाइट थैंक्यू दोस्तों जैहें